तो welcome dear students, today we learn about history, इतिहास। तो इतिहास या जो हिस्ट्री है इसको अपन हिस्ट्री या इतिहास, तो जो इतिहास है इति, इस इतिहास को या मानव इतिहास को उसके उपलब्ध जो स्रोत हैं उसके बारे में जानकारी के जो उपलब्ध स्रोत हैं उसके आधार पर इसको अपन तीन भागों के अंदर बांटते हैं। कितने भागों में बांटते हैं? तीन भागों में बांटते हैं। तो पहला है वो आ गया प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल या इस प्रागैतिहासिक जो काल है इसी को अपन बोलते हैं पाषाण काल। इसको क्या बोलते हैं अपन? पाषाण काल। और ये जो पाषाण काल है, इस पाषाण काल का जो समय है वो मानव की उत्पत्ति लगभग 20 वर्ष, 20 लाख वर्ष से लेकर के और ये जो कार्यकाल है वो 4000 ईसा पूर्व तक का समय है, वो अपने पाषाण काल के अंदर आता है। दूसरा है उसको अपन बोलते हैं आद्य ऐतिहासिक काल। क्या बोलते हैं अपन? आद्य, आद्य ऐतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक काल या जो आद्य ऐतिहासिक काल है इसको अपन प्रोटो, प्रोटो हिस्टोरिक एज भी बोलते हैं। Proto historic age, proto historic age. ये जो आद्य ऐतिहासिक काल या प्रोटो हिस्टोरिक एज है इसका जो समय है वो 4000 ईसा पूर्व से लेकर के और 1500 ईसा पूर्व का समय है वो इसके अंदर आते हैं। इस काल का लेखन, इस काल का अपन को लिखित साहित्य मिला है, पाषाण उपकरण भी इसके साहित्य के स्रोत हैं और लिखित साहित्य मिला है, लेकिन उसको अपन पढ़ नहीं सके हैं। यानी लिखित साहित्य है, साहित्य मिला है, मिला है लेकिन उसको पढ़ नहीं सके, लेकिन पढ़ नहीं सके, पढ़ नहीं सके। तो इस कार्यकाल के अंदर कौन सा आता है? हड़प्पा काल, हड़प्पा काल या सिंधु घाटी सभ्यता काल है वो इसके अंदर आ जाता है। तीसरा काल है अपना ऐतिहासिक काल। तीसरा जो काल है उसको बोलते हैं ऐतिहासिक काल। तीसरा काल है उसको ऐतिहासिक काल बोलते हैं। और ये ऐतिहासिक काल है ये 1500 ईसा पूर्व से लेकर के और अब तक का समय है वो इसके अंदर आता है। तो इसमें जो पाषाण उपकरण है या पुरातात्विक साहित्य और लिखित साहित्य दोनों इस समय का मिलता है। तो अपन ने देखा कि जो इतिहास है उसको मूल रूप से अपन कितने भागों के अंदर बांट दिया? प्रागैतिहासिक काल या पाषाण काल, दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल या प्रोटो हिस्टोरिक एज। तो पाषाण काल का जो समय है वो 20 लाख वर्ष से लेकर के 4000 ईसा पूर्व तक आता है।
और कुल मानव की उत्पत्ति से अब तक का जो समय है उसका निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे परसेंट काल है वो इसी के अंदर आ जाता है। किसमें? पाषाण काल के अंदर आता है, लेकिन इसका विवरण अपन को बहुत ही कम मिलता है। अब ये जो पाषाण काल या प्रागैतिहासिक काल है इसको अपन फिर तीन भागों में डिवाइड करते हैं। कितने भागों में डिवाइड करते हैं? तीन भागों में डिवाइड करते हैं। पहला है वो आ गया पूरा पाषाण काल, पहला पूरा पाषाण काल। दूसरा है या पेलियोलिथिक एज, पेलियोलिथिक एज है, इसका जो समय है वो 20 लाख वर्ष पूर्व से लेकर के 10,000 वर्ष पूर्व तक का समय है वो पूरा पाषाण काल में आता है। दूसरा है मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल या मीजोलिथिक एल, मीजोलिथिक एज, ये मीजोलिथिक एज है, इसका समय है वो दस हज़ार से लेकर के और आठ हज़ार ईसा पूर्व तक का समय है इसके अंदर आता है। और जो तीसरा काल है वो है नवपाषाण काल, नवपाषाण काल, ये नवपाषाण काल है, इसको अपन नियोलिथिक एज भी बोलते हैं, नियोलिथिक एज है वो भी बोलते हैं। और इसका जो कालखंड है वो आठ हज़ार से लेकर के चार हज़ार ईसा पूर्व तक का समय माना गया है। अब यहाँ पर अपन देखते हैं कि ये जो इनका काल है उस काल के अंदर कोई ऐसी ज़रूरी नहीं है कि अपना मध्य जो मध्य पाषाण काल दस हज़ार से आठ हज़ार ईसा पूर्व ही हो, क्योंकि ऐसी संस्कृति है वो इसके बाद में भी अपन को मिल सकती हैं और इससे पहले भी मिल सकती हैं। तो जो ये मनुष्य का ये तीन कालों में अपन डिवाइड किए गए हैं, इसके अंदर मनुष्य है पहला पाषाण काल और जो मध्य पाषाण काल तक का समय है उसके समय तक मनुष्य है वो पृथ्वी का जो वातावरण है वो ठंडा था और इसके कारण जो नदी घाटी है या तलेटी के जो क्षेत्र हैं उन्हीं के अंदर मनुष्य निवास करता था और यह एक यायावरी जीवन जी रहा था। कैसा जीवन जी रहा था? यायावरी जीवन है वो जी रहा था। पूरा पाषाण काल के अंदर मनुष्य की के बारे में जो जानकारी मिलती है वो उसके पाषाण उपकरणों से अपन को उसके बारे में जानकारी मिलती है। और उस समय नदी क्षेत्र के अंदर जो पाए जाने वाले पेबल्स हैं उनकी सहायता से उनको यूज करके मनुष्य है उन उपकरणों का काम में शिकार करने के लिए किया, किया करता था। और इन इन पत्थरों को अपन पेबुल्स बोलते हैं और इनके द्वारा उसने हैंडएक्स हैंडएक्स या जो कुल्हाड़ी है उसका निर्माण इस काल के अंदर किया। तो पूरा पाषाण काल के अंदर मनुष्य का जो जीवन था वो कैसा था? वो एक आखेटक जीवन जीता था। कैसा जीवन जीता था? आखेटक जीवन जीता था। और इस काल के अंदर मनुष्य है उसे वो आग से परिचित हो गया था, लेकिन आग को यूज करना उसको नहीं आता था। दूसरा जो मध्य पाषाण काल है उसके अंदर मनुष्य है वो पशुपालन सीख गया। क्या सीख गया? पशुपालन है वो सीख गया। और नवपाषाण काल को नवपाषाण, इसके मध्य पाषाण काल के अंदर इसके जो पाषाण उपकरण हैं वो पूरा पाषाण काल से कुछ छोटे और ज़्यादा संघातिक हो गए, यानी ज़्यादा वार करने वाले हो गए। इस काल के अंदर जो ब्यूरिन है, छेदक है, ये सब चीज़ें उपकरण अपन को मिलते हैं। नवपाषाण काल, नवपाषाण काल को अपन नवपाषाण कालीन संस्कृत, नवपाषाण कालीन संस्कृति के नाम से या नवपाषाण कालीन क्रांति के नाम से भी जानते हैं। इस काल का सबसे, मनुष्य का सबसे बड़ा जो आविष्कार ये था कि वह पशुपालन के साथ साथ में खेती भी करने लग गया था, पहली चीज़। दूसरी चीज़, इस काल में मनुष्य ने पहिए का आविष्कार किया। तीसरी चीज़, इस काल में मनुष्य धीरे धीरे प्रथम धातु जिसको तांबा बोलते हैं, तांबे से वह अवगत हो गया। तो इस प्रकार से ये पूरा पाषाण, नवपाष, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल का समय आ गया। इस पूरे समय को अपन, इस पूरे समय को अपन क्या करेंगे, इस पूरे समय को, ये पाषाण काल है, इसको यदि चित्र में अपन दर्शाएं तो इसके लिए अपन को एक छोटा सा मैप बनाना पड़ेगा इंडिया का। और इस इंडिया का जो मैप है, इस मैप के अंदर अपन इन क्षेत्रों को दर्शाते हैं तो अपन को मालूम चलेगा कि उस समय ये जो पाषाणकालिक संस्कृतियां हैं वो भारत के अंदर कहाँ कहाँ फैली हुई थी। तो ये अपन ने एक भारत का नक्शा है वो लिया है और इस भारत के नक्शे के अंदर ये, ये अपना, ये भारत का अपना नक्शा आ गया। तो इस न, नक्शे के अंदर अपन देखते हैं कि ये भारतीय उपमहाद्वीप है। इस भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर ये गंगा नदी का अपवाह तंत्र आ गया। इधर अपना जो सिंधु, सिंधु नदी है उसका अपवाह तंत्र आ गया। इसके अंदर ये तो अपनी सतलज नदी हो गई, सतलज के बाद में ये व्यास हो गई, ये रावी हो गई, ये चिनाब हो गई और ये झेलम नदी हो गई। और यहाँ पर ये अपनी सिंधु नदी है वो यहाँ से, यहाँ से निकल करके आती है। तो ये सिंधु क्षेत्र, ये गंगा तंत्र, इस गंगा तंत्र के अंदर अपनी ये जो चंबल नदी है वो भी जा कर के मिल जाती है, यहाँ बेतवा मिल जाती है। अपन दक्षिण में देखते हैं, यहाँ पर राजस्थान के अंदर ये लूनी नदी बहती है। कौन सी है ये? लूनी।
लूनी नदी बहती है। और ये जो नदी है ये है नर्मदा, और नर्मदा के नीचे ये आ गई त्राप्ती, इसको क्या बोलते हैं? त्राप्ती। और त्राप्ती के नीचे अपन नीचे ही नीचे देखेंगे अपन तो ये पूर्वी घाट में कावेरी नदी, और कावेरी के बाद में ये अपनी कृष्णा नदी, इसको क्या बोलते हैं अपन? कृष्णा, कृष्णा, कृष्णा की दो सहायक नदियां हैं, एक तो भीमा और एक तुंगभद्रा। कौन? भीमा और तुंगभद्रा। तो कावेरी, कृष्णा और ये जो गोदावरी नदी है, ये गोदावरी और ये महानदी, इसको क्या बोलते हैं अपन? गोदावरी, गोदावरी नदी, ये अपनी कृष्णा नदी, ये कावेरी नदी, कावेरी नदी और ये श्रीलंका जो अपना दक्षिण का पड़ोसी देश है तो वो श्रीलंका आ गया। अब ये जो अपन पाषाणकालीन जो संस्कृतियां हैं वो नदी घाटियों के पास में मिली। इसके अंदर पूरा पाषाण काल के अंदर पाकिस्तान के अंदर बेलन घाटी, पाकिस्तान के अंदर नहीं सोन, सोन, सोन नदी है, उसके पास में इसकी जो सभ्यताएं मिली हैं। इसके साथ में ही मेहरगढ़ पाकिस्तान, मेहरगढ़, मेहरगढ़ ये बलूचिस्तान पाकिस्तान के अंदर है। यहाँ पर सात हजार ईसा पूर्व प्रथम खेती के अपन को प्रमाण मिले हैं। इसके साथ में ही डीडवाना राजस्थान के अंदर अपन को पूरा पाषाण काल के जो साक्ष्य हैं वो मिलते हैं। तो ये अपना डीडवाना, डीडवाना कहाँ से आएगा? यहाँ पर ये डीडवाना। नवपाषाणकालीन स्थल हैं उनके अंदर बिहार के अंदर चिरांद, बिहार के अंदर चिरांद, यहाँ पर गुफकराल और बुर्जहोम, यहाँ पर कौन से हैं? गुफकराल और बुर्जहोम। तो ये गुफकराल और बुर्जहोम हैं, ये दोनों कहाँ मिलते हैं? अपने जम्मू कश्मीर के अंदर मिलते हैं। बुर्जहोम एक ऐसा स्थान है जहाँ पर अपन को मानव है वो गर्तों में रहता था और उसके साथ में कुत्ते के धा, धाक्रम के अपन को अवशेष यहाँ पर मिले हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर कोल्डी हवा, उत्तर प्रदेश में कोल्डी हवा, यहाँ से प्राचीनतम चावल के साक्ष्य मिले हैं। इसी के साथ में महदवा, यहाँ पर भी अपन को पाषाणकालिक मिले हैं। नवपाषाण, पूरा पाषाण, नवपाषाण और मध्यम पा-, मध्य, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और नवपाषाण काल, इन तीनों के अवशेष अपन को मध्य प्रदेश के अंदर भोपाल के पास में भीमबेटका, याद रखना इसको, भीमबेटका कहाँ है? मध्य प्रदेश के अंदर। और यहाँ पर अपन को शैल चित्र मिले हैं और उन शैल चित्रों के अंदर अपन को पूरा पाषाण, संपूर्ण पाषाण काल के जो अवशेष हैं वो चित्रों के द्वारा अपन को शैल चित्र मिले हैं। इसके साथ में अपन देखते हैं कि नर्मदा नदी के किनारे है वो भी कई अवशेष मिलते हैं। और यहाँ पर मास्की मास्की, कुनवल और ये कई पिकली हल, ये कई अपन को दक्षिणी भारत के अंदर कई अवशेष हैं वो पाषाण काल के मिलते हैं। तो ये पाषाण काली कुछ स्थल हैं, उनके बारे में मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट वीडियो में आपको और बताया जाएगा। Thank you, इसको आप ध्यान रखें। ओके।